लीजिए, आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही आसान तरीके से और झटपट बनने वाली रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। पाँच मिनट में ही इसे बना करके तैयार करेंगे सिर्फ गेहूँ के आटे से ही। 1कप गेहूँ के आटे से पूरे परिवार वालों के लिए आप इस टेस्टी सी रेसिपी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। Welcome back to anshu ka pakwan। इसके लिए हमें चाहिए होगा गुड़। तो मैं यहाँ पे गुड़ का इस्तेमाल की हूँ, पर आप चाहें तो चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर आज मैं इस रेसिपी को गुड़ से ही बनाने जा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे गुड़ लिया है। गुड़ को हमें ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेना है। तो यहाँ पे ग्रेटर का जो मोटा वाला साइड होता है ना, उससे मैं गुड़ को ग्रेट करके ले रही हूँ। पर आप चाहे तो गुड़ को पानी के साथ मेल्ट करके भी ले सकते हैं। गुड़ को तोड़कर पानी में डाल ले, 1 से 2 चम्मच पानी में डालकर इसे अच्छी तरह से घोल ले, तो आप उससे भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो चलिए, अब मैंने यहाँ पे सारे गुड़ को ग्रेट कर लिए हैं। ये 1 कप के लायक है। ग्रेट करने के बाद ये 1 कप हो जाता है गुड़। तो चलिए, अब मैंने इसे अच्छे से ग्रेट किया है। अब नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो इसके, इसमें हमें थोड़ा सा डालना है पानी, बस बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, आधा कप से भी कम हमें यहाँ पे पानी डालना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये प्रोसेस भी आप कर सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर डालना है, नारियल का बुरादा। तो 2 चम्मच मैंने यहाँ पे नारियल का बुरादा लिया है। ये डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो डालिएगा, आप चाहें तो यहाँ पे कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे लेना है गेहूं का आटा। तो मैं यहाँ पे 1 कप गेहूं का आटा ली हूँ। तो पर आटा हमें थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और थोड़ा-थोड़ा डालने के बाद इसे मिक्स करते रहना है ताकि इसमें कोई लम्स वगैरह ना पड़े। तो चलिए, बचे हुए आटे को भी मैंने यहाँ पे ऐड किया है। उसके बाद मैं इसे अच्छी तरह से फिर से मिक्स कर ले रही हूँ। दोस्तों, अगर मेरी आज की रेसिपी और मेरी मेहनत आप सभी को थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ सपोर्ट भी कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं और मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह से आसान तरीके से बनने वाली रेसिपीज़ मैं अपने चैनल पे अपलोड करती हूँ, जिसे आप आसानी से घर में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो लीजिए, ये स्मूथ सा बैटर हमारा बनकर तैयार हो चुका है। टोटल मैंने यहाँ पे 1.5 कप पानी का इस्तेमाल किया है। अब हमें यहाँ पे लेना है घी। तो मैं यहाँ पे 1 चम्मच घी डाल रही हूँ। 1 से 2 चम्मच आप यहाँ पे घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ये जो नाश्ता आप बनाएंगे ना, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी भी बनेगा। अंदर से ये खास्ता भी रहेगा खाने में और सॉफ्ट भी रहता है। तो देखिए, कुछ इसी तरह का हमें स्मूथ सा बैटर बनाना है। देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा हमें पतला नहीं करना है, कुछ इसी तरह की हमें कंसिस्टेंसी इसकी रखनी है। तो चलिए, अब ये बैटर हमारा रेडी है। अब इसे साइड में रखते हैं, गैस की तरफ चलते हैं।
तो गैस को मैंने ऑन कर लिया है, यहाँ पे एक पैन को रख ले रही हूँ गैस पे और उसके बाद हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेल की भी या फिर घी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप चाहें तो इस रेसिपी को तेल से भी बना सकते हैं या घी में भी बना सकते हैं। तो पर मैं यहाँ पे घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। घी से ये जो नाश्ता बनता है ना, और भी ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है। और थोड़ा थोड़ा करके मैंने स्पून की मदद से इसमें डाल लिया है। तो घी बहुत ज़्यादा भी नहीं लेंगे, एक से दो चम्मच ही घी डालें। उसके बाद इस बैटर में से स्पून की मदद से मैं छोटे छोटे साइज़ का डाल ली हूँ और इसे उलट पुलट कर अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पे दोनों साइड से सेक लूँगी। आप चाहें तो साइज़ में बड़ा भी बना सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि इतना ही छोटा बनाएँ, पर बच्चों को ये छोटा सा नाश्ता देख करके खाने का और भी ज़्यादा मन करता है तो आप लोग इस तरह से बनाकर तैयार ज़रूर कीजिएगा। बच्चों के साथ साथ ये नाश्ता बड़ों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। सब खाएँगे तो खाएँगे और लंच बॉक्स में भी ले जाने के डिमांड करेंगे, इतनी टेस्टी ये बनकर तैयार होती है। अच्छी तरह से इसे प्रेस देते हुए क्रिस्प होने तक हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है, पर आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप घी की मात्रा थोड़ा सा ज़्यादा ले लें, उसके बाद आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे सेलो फ्राई कर रही हूँ। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। बहुत ही आसान तरीके से और बच्चों की छोटी मोटी भूख के लिए ये झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। 1कप गेहूं के आटा से ये रेसिपी आप लोग भी बना करके ज़रूर तैयार कीजिएगा, गज़ब की ये स्वादिष्ट लगती है। दोस्तों, अगर आप सभी को मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी ना, तो प्लीज़ इस रेसिपी को अपने फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये आसान तरीका का नाश्ता वो भी बनाकर खा सके, इसके लिए मेरी इस वीडियो का लिंक आप अपने फ्रेंड ग्रुप्स में ज़रूर भेज दीजिएगा। तो लीजिए, सुपर सॉफ्ट ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो चुका है। देख रहे हैं कितना सॉफ्ट है ना, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। तो आप लोग भी इस तरह से इस नाश्ते को बनाकर इंजॉय कर सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़ों को भी दे सकते हैं। कम मेहनत में झटपट से बनने वाली ये रेसिपी है, तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर से एक आसान नई और टेस्टी रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.